प्रिय विद्यार्थियों, आज हम ई लेक्चर के माध्यम से plant location and plant layout chapter के अंतर्गत किसी भी उद्योग की साइट और स्थान को चयन करते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए उनके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। किसी भी प्लांट की साइट को सेलेक्ट करते समय सबसे पहला बिंदु जो हमें ध्यान में रखना है वो है अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटेरियल या कच्चे माल की उपलब्धता। हमें हमारा उद्योग के लिए ऐसे स्थान का चयन करना चाहिए जो रॉ मटेरियल के सोर्स के नज़दीक हो, जिससे कि हम रॉ मटेरियल को उद्योग में लाने ले जाने के लिए लगने वाली ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट मिनिमम हो एवं जिस स्थान पर हम उद्योग लगाने की प्लानिंग कर रहे हैं वहाँ पर काम आने वाला रॉ मटेरियल आवश्यक मात्रा में उपलब्ध हो। दूसरा बिंदु जो हमें ध्यान में रखना चाहिए वो है nearness to the market, market की नियरनेस। हमारा उद्योग मार्केट से जितना ज़्यादा नज़दीक होगा उतना ही हमें फिनिश्ड गुड्स के ट्रांसपोर्टेशन में लगने वाला खर्चा न्यूनतम होगा। तीसरा बिंदु जो हमें ध्यान में रखना है वो है ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज। रॉ मटेरियल एवं फिनिश्ड गुड्स के ट्रांसपोर्टेशन के लिए चार तरह के ट्रांसपोर्टेशन के माध्यम होते हैं या मीन होते हैं, जैसे कि रोड्स, रेल्स, एयर और सी। अतः हमारे उद्योग के लिए हमें किस प्रकार की ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़ की आवश्यकता है और जिस जगह में हम उद्योग को लगाने जा रहे हैं वहाँ पर ये फैसिलिटी उपलब्ध है कि नहीं, इस बात का भी हमें उद्योग की साइट को सेलेक्ट करते समय ध्यान में रखना है। अगला बिंदु जो हमें ध्यान में रखना है वो है availability of efficient and cheap labour. हमें हमारे उद्योग के लिए स्थान चयन करते समय इस बात का भी ध्यान रखना है कि उस स्थान पर आवश्यक जितनी मात्रा में हमें लेबर की आवश्यकता है वो आसानी से और कम दामों के ऊपर उपलब्ध हो जाए। Availability of power and fuel, उद्योग का स्थान चयन करते समय हमें इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि हम जहां पर उद्योग स्थापित करने जा रहे हैं वहां जितनी मात्रा में हमें उद्योग के लिए इलेक्ट्रिसिटी और बिजली की आवश्यकता है उतनी मात्रा में वो बिजली उस एरिया में अवेलेबल हमें आसानी से हो जाए। अगला बिंदु जो हमें ध्यान में रखना है वो है क्लाइमेटिक एंड एटमॉस्फेरिक कंडीशंस। कुछ प्रोडक्ट्स की क्वालिटी वहाँ के क्लाइमेटिक कंडीशंस पर भी निर्भर करती है, जैसे कि वहाँ का वातावरण शुष्क और ह्यूमिड और आर्द्र हो। अतः हमें इस बात का भी ध्यान रखना है कि हमारे बनाए, हमारे द्वारा बनाए जाने वाले प्रोडक्ट्स के लिए किस प्रकार का वातावरण और क्लाइमेट उपयुक्त रहेगा।
अगला बिंदु जो हमें ध्यान में रखना है वो है अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर। उद्योग का चयन करते समय हमें इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि उस स्थान पर हमें सॉफ्ट एवं प्योर वाटर की प्रचुर मात्रा में उपलब्धता हो। अगला बिंदु जो हमें ध्यान में रखना है वो है social and recreational facilities. Off camp off hours के दौरान उद्योग में काम करने वाले एम्प्लॉयज़ एवं उनके रिलेटिव्स, उनके बच्चों के लिए कुछ सोशल एंड रिक्रिएशनल फैसिलिटीज़ जैसे कि banks, cooperative stores, parks, education centres, post office की भी आवश्यकता पड़ती है। अतः उद्योग लगाने के लिए स्थान चयन करते समय हमें इन बातों का भी ध्यान में रखना चाहिए। धन्यवाद। प्लांट लेआउट से तात्पर्य है कि हमारी इंडस्ट्री में या हमारे उद्योग में various machines, man power, various plant services के अरेंजमेंट से है, जिससे हम सभी को यूज़फुल तरीके से यूज़ कर सकें और हमें हाई क्वालिटी का output lower lowest possible cost पर मिल सके एवं हमारे मटेरियल का मिनिमम मूवमेंट हो। प्रॉपर प्लांट लेआउट किसी भी उद्योग के मैनेजमेंट के लिए सफलता की चाबी यानी की ऑफ सक्सेस है। आसान शब्दों में प्लांट लेआउट को हम तीन शब्दों से समझ सकते हैं: locating machines, high quality and lowest cost. आज हम लाइन और प्रोडक्ट लेआउट एवं फंक्शनल और प्रोसेस लेआउट के बारे में अध्ययन करेंगे। सर्वप्रथम लाइन और प्रोडक्ट लेआउट। इस प्रकार के लेआउट में हम मशीनों को उसी सीक्वेंस में अरेंज करते हैं जिस सीक्वेंस में हमें उन्हें यूज़ में लेना होता है। सपोज हमें इंडस्ट्री में किसी प्रोडक्ट को बनाने के लिए चार तरह की मशीन्स को यूज़ में लेना है, जैसे कि लेथ, मिलिंग, हीट ट्रीटमेंट एवं ग्राइंडिंग। एवं किसी भी प्रोडक्ट को बनाने के लिए मशीनों को यूज़ में लेने का क्रम भी lathe, milling, heat treatment, grinding है। तो अब हम हमारी मशीन्स को भी इसी प्रकार इसी सीक्वेंस में अरेंज करते हैं। पहले लेथ मशीन, फिर मिलिंग मशीन, फिर हीट ट्रीटमेंट और फिर ग्राइंडिंग।
जिससे कि हम एक एंड से हमारा रॉ मटेरियल प्रवेश करें या एंटर करें एवं दूसरे सिरे या दूसरे एंड से हमें हमें फिनिश प्रोडक्ट प्राप्त हो सके। इस प्रकार के प्लांट लेआउट में मटेरियल का मूवमेंट मिनिमम होता है एवं इस प्रकार का प्लांट लेआउट मास प्रोडक्शन या रिपीटेटिव काइंड ऑफ जॉब्स के लिए अत्यंत ही उपयोगी होता है। दूसरे तरीके का प्लांट लेआउट है जो कि जिसको कि हम फंक्शनल और प्रोसेस लेआउट भी कहते हैं। इस प्रकार का लेआउट जॉब प्रोडक्शन के लिए सूटेबल होता है क्योंकि हमें बार-बार एक नया प्रोडक्ट बनाना होता है, इसलिए हमारी मशीन्स की सीक्वेंस हर बार बदल जाती है। अतः हम मशीन्स को सीक्वेंस में अरेंज ना कर सिमिलर टाइप की मशीन्स के लिए एक सेक्शन बना देते हैं। अतः हम मशीन्स को उनके फंक्शंस के अनुसार अलग-अलग सेक्शंस में अरेंज कर देते हैं। दर्शाए गए चित्र के अनुसार हमने लेथ मशीन्स के लिए एक सेक्शन बनाया है जहां पर सारी लेथ मशीन्स हैं। एक सेक्शन हमने मिलिंग मशीन्स के लिए बनाया है जहां पर हमने सारी मिलिंग मशीन्स को रखा है। तीसरा सेक्शन हमारा ड्रिलिंग सेक्शन है जहां पर ड्रिलिंग से रिलेटेड सारी मशीन्स हैं एवं चौथा सेक्शन हमारा ग्राइंडिंग सेक्शन है जिसमें हमने सारी ग्राइंडिंग मशीन्स को अरेंज करके रखा है। धन्यवाद।